नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज घर पे ही बनाएँगे imli ki chatni. कैसे बनाते हैं तो उसके लिए हमें लेना है 200 ग्राम अच्छी वाली इमली। अगर बिना बीज वाली इमली मिल जाए तो सबसे बढ़िया, पर हमें नहीं मिली तो इसलिए इसे अच्छी तरह से पहले एक दो पानी धो लेना है। साफ़ करने के बाद पानी डाल के इसको कम से कम चार घंटे के लिए छोड़ देंगे। तो ये देखिए चार घंटे के बाद हमारी इमली जो है अच्छी तरह से फूल चुकी हुई है। और अगर आप जल्दीबाजी में बनाना चाहते हैं तो एकदम खौलता हुआ पानी को इमली के ऊपर डाल के ढक के छोड़ दे। आधे घंटे में आपका इमली का पल्प अच्छी तरह निकल जाएगा। इसे हमें मसल देना है और इसके बीज और रेशे को हटाने के लिए हमें स्ट्रेनर की ज़रूरत होगी। तो उससे हम इमली के पल्प को अच्छी तरह निकाल लेंगे और जितना कम पानी में इमली को रखेंगे उतना ही जल्दी ये हमारी चटनी तैयार होगी। तो इस तरह से ये बीज और रेशे इसे हम हटा देंगे। और हमारे बर्तन में जो इमली का पल्प लगा था तो उसमें थोड़ा पानी और डाल करके तैयार कर लेंगे। तो अब चटनी में थोड़ा तड़का लगाएँगे तो एक चम्मच तेल डालेंगे हम, आधा छोटा चम्मच जीरा, दो पिंच डालेंगे हींग का और इसमें हम इमली का पल्प को डाल देंगे। अब इमली के पल्प को हमें कम से कम एक से दो मिनट तक भून लेना है और भुनने के बाद इस इतने खट्टे इमली के लिए हमें मीठा भी बनाना है। तो इसमें डालेंगे गुड़। तो गुड़ और इमली का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। तो जितना इमली उतना ही हम गुड़ डालेंगे और इसे मेल्ट करने के लिए रख देंगे। चटनी में एक अच्छा ग्लेज लाने के लिए हम इसमें चार बड़े चम्मच चीनी का डालेंगे। तो ये चीनी जो है ना हमारी चटनी में बहुत ही अच्छा ग्लेज देगा ये। तब इसमें ये खट्टा मीठा इसीलिए बनता है और बिना चीनी या गुड़ का तो चटनी बनेगा ही नहीं। तो इस तरह से ये पक रहा है और अब धीरे धीरे ये हमारा जो चटनी है ना गाढ़ा होगा। तब इसमें कुछ मसाले डाल देंगे ताकि हमारा चटनी बहुत ही चटपटा बने। तो सबसे पहले सफ़ेद नमक आधा छोटा चम्मच, काला नमक भी डाल देंगे आधा छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च को डालेंगे। भुना जीरा पाउडर है एक बड़ा चम्मच और आमचूर का पाउडर भी एक बड़ा चम्मच। कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे एक बड़ा चम्मच। सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करते हुए अभी हमें पकाना है। मसाला डालने से इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है।
तो इस तरह से अब इसे हमें पकाना है। तो तीन से चार मिनट और लगेंगे तो हमारी चटनी बन करके तैयार हो जाएगी। तो पकाते पकाते इसका कलर और डार्क हो जाएगा। तो ये चटनी जो है देखिए अब लास्ट स्टेज आ गया इसका बनने का। और ये बहुत ही गाढ़ा हो चुका है, बहुत ही टेस्टी यमी चटनी जो है। बहुतों के तो मुँह में पानी आ गया होगा, है ना? चटनी है ही ऐसा चीज़। तो इस तरह से ये हमारी जो चटनी है ना बन के लगभग तैयार है। और ये ठंडा होने के बाद और गाढ़ी हो जाएगी। तो इस तरह से अब गैस को कर देंगे बंद। तो धीरे धीरे ये ठंडा होने के बाद ही किसी बर्तन में हम रखेंगे। तो गैस बंद करने के बाद ये देखिए और ही गाढ़ा हो गया है, पर अभी कंप्लीट ठंडा नहीं हुआ है। जब बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तब किसी भी बर्तन या कंटेनर में डाल के रखेंगे हम। तो ये जो चटनी है पराठा पूरी के साथ तो अच्छा लगता है, ये साथ में किसी भी स्नैक्स नमकीन के साथ, जैसे वो समोसा, कचौड़ी या चाट हो गया, दही भल्ला हो गया, पानी पूरी, सेव पूरी या किसी प्रकार के भी मठरी के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। और हर घर में और बना करके इसे रखना चाहिए और स्टोर करके फ्रिज में एक महीना तो रख, रखा ही जा सकता है ये। तो ये देखिए imli ki chatni बनके झटपट तैयार हो गई, कोई ज़्यादा समय नहीं लगेगा और ये बन के रेडी। देखिए गाढ़ा भी हो गया है, अब इससे ज़्यादा गाढ़ा तो अच्छा लगेगा नहीं। तो बस ये तैयार हो गया है इसकी रेसिपी। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे हो तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें।